हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं vaibhav श्रीवास्तव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel success pride पर। तो जैसा कि हम जानते हैं कि I hope कि आप सभी लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही हो रही, क्वेश्चंस वगैरह आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे और वो सभी क्वेश्चंस आपके बन रहे होंगे। तो आज के जो लेक्चर्स में हम कैनाल डिज़ाइनिंग का जो चैप्टर है उसको कंप्लीट करने वाले हैं और उस चैप्टर में जो कुछ पोर्शंस रह गए हैं वो छोटे छोटे पार्ट्स हैं, उनकी बात कर लेते हैं। पहला तो हम बात करने वाले हैं cross section of irrigation canal. Irrigation canal का जो क्रॉस सेक्शन होगा वो किस तरीके से दिखता है, उसमें क्या क्या टर्मिनोलॉजी है, उन सभी टर्मिनोलॉजी को हमें यहाँ पर देखना है, उसको समझना है, क्योंकि वहाँ से हमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एक एक करके हम आगे बढ़ेंगे और इस टर्मिनोलॉजी को समझने की कोशिश करेंगे कि ये टर्मिनोलॉजी है क्या, किस तरीके से पूछी जाती है। तो देखिएगा, ये एक कैनाल जा रही है, इस कैनाल को मैंने बीच से काटा यहाँ से, और आप यहाँ सामने खड़े हो जाइए, उसका क्रॉस सेक्शन देखने की कोशिश कीजिए तो यहाँ पर कुछ क्रॉस सेक्शन दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें तो कैनाल का जो क्रॉस सेक्शन है, कैनाल का जो कंस्ट्रक्शन है, वो तीन तरीके से डिफाइन हो सकता है। पहला, इन कटिंग। अगर हम बात कर रहे हैं कटिंग में, अगर हम बात कर रहे हैं कटिंग में भी डिफाइन हो सकता है, और दूसरा डिफाइन हो सकता है इन फिलिंग। दो तरीके से डिफाइन हो सकता है, मेनली दो तरीके से, ठीक है। कटिंग एंड फिलिंग का मतलब क्या है, मान लीजिए ये आपका है नेचुरल सरफेस लेवल, जिसे हम बोलते हैं NSL, ठीक है, NSL। और अगर हमारा नेचुरल सरफेस लेवल जो है वो टॉप ऑफ bank से ऊपर है, अगर हम बात करें जो हमारा नेचुरल सरफेस लेवल है वो टॉप ऑफ bank, bank के टॉप से ऊपर है। मतलब अगर हम जो बात कर रहे हैं, ये हमने यहां पर ग्राउंड बनाया है और ये है टॉप ऑफ bank, ये bank है, ठीक है। और अगर हमारा नेचुरल सरफेस लेवल bank से ऊपर है तो हमें यहां पर एक्सकेवेशन करना पड़ेगा और कटिंग में आना पड़ेगा, नीचे साइड पे आना पड़ेगा, जिससे हमारा पानी प्रॉपरली फ्लो कर सके। क्योंकि अगर नेचुरल सरफेस लेवल bank के लेवल से ऊपर जा रहा है, नेचुरल सरफेस लेवल bank के लेवल से ऊपर जा रहा है, तो पानी दोनों साइड पे गिरता जाएगा और प्रॉपरली चैनल में फ्लो नहीं हो पाएगा। तो कटिंग में जब हम कब प्रेफर करते हैं, जब हमारा नेचुरल सरफेस लेवल जो है वो टॉप ऑफ bank के ऊपर जा रहा है या बराबर भी जा रहा है, उस समय हम क्या करेंगे, कटिंग में नीचे साइड पे आएंगे और नीचे साइड पे एक्सकेवेशन करेंगे और वहां पर एक चैनल सेक्शन बनाने की बात करेंगे। तो जो पहला FSL दिख रहा है, ये वाला भूल जाओ अभी, पहले ऊपर वाला FSL भूल जाओ, बिल्कुल भूल जाओ। ये FSL दिख रहा है, तो अगर ये सेक्शन आएगा, नेचुरल सरफेस लेवल ऊपर हो गया और bank से ऊपर हो गया था या bank के बराबर हो गया था, तो हमने क्या किया, नीचे लेकर के आए और कटिंग में पूरा सेक्शन ये बना दिया, सॉरी, ठीक है, कटिंग में पूरा सेक्शन बना दिया। सपोज अगर हमारा NSL जो है वो लेस देन है, किससे, टॉप ऑफ bank से या कैनाल बेड से, बेड से नीचे है। क्या है? कैनाल बेड से नीचे है। अगर हमारा NSL जो है वो कैनाल बेड से नीचे है, कैनाल बेड यहां पर है, कैनाल बेड ऊपर साइड पे है, ये हमारा देखो NSL यहां पर है, ये ब्लू पेन जो है वो NSL का है, ठीक है, ये जो ब्लू पेन है वो NSL के लिए, और ये हमारा कैनाल बेड ऊपर जा रहा है, या जो टॉप ऑफ bank है वो थोड़ा सा ऊपर जा रहा है। तो इस कंडीशन में देखो पानी, अगर हम बात कर रहे हैं NSL हमारा जो है वो नीचे है और टॉप जो हमारा कैनाल बेड है ऊपर है, तो इस कंडीशन में साइड से पानी को रोकने के लिए क्या हमें बैंक्स बनाने पड़ेंगे या नहीं? बैंक्स बनाने पड़ेंगे। तो उस कंडीशन में हमारा बैंक्स बनाने पड़ेंगे, और बैंक्स बनाने पड़ेंगे तो उस कंडीशंस के लिए हम क्या बोलते हैं कि लेस देन कैनाल बेड है या less than top of bank है, तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, फिलिंग में कंस्ट्रक्शन करने की कोशिश करेंगे। बट देखो दोनों ही केस, चाहे हम कटिंग में लेकर के आए कैनाल सेक्शन को, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहां से जो सॉइल एक्सकेवेट हुई है उसको बाहर ले जाना पड़ेगा, और बाहर ले जाके क्या करना पड़ेगा, उसको किसी ट्रांसपोर्टेशन यूनिट को यूज करना पड़ेगा जिससे हम उसको दूसरी जगह पर डिस्पोज कर सकें या डंप कर सकें। तो वो कंडीशंस हो जाएगी, तो ज़्यादा इकोनॉमिकल कंस्ट्रक्शन नहीं होगा। फिलिंग में करेंगे तो ये जो बैंक्स बनाने पड़ रहे हैं साइड में पानी को रिटेन करने के लिए, पानी को रोकने के लिए जो बैंक्स बनाने पड़ रहे हैं, उन बैंक्स पे के लिए सॉइल कहीं से ट्रांसपोर्टेशन कर कर लानी पड़ेगी, और जब कहीं से ट्रांसपोर्टेशन कर कर लानी पड़ेगी फिर से कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होगा। तो इसलिए हमने एक बीच का रास्ता निकाला है, canal cross section partly in cutting and partly in filling, partly in filling. हमने canal cross section बनाने की कोशिश की है जो कि पार्टली किसमें है, पार्टली कटिंग में है और पार्टली फिलिंग में। मतलब थोड़ा सा पोर्शन कट करके हम NSL के नीचे आ गए हैं और ऊपर साइड पे यहां से जो सॉइल एक्सकेवेट की उस सॉइल से हमने क्या बना दिया, बैंक्स बना दिए। तो इस सॉइल को ट्रांसपोर्टेशन करके कहीं दूसरी ओर भी नहीं ले जाना पड़ा, और जो हमारा फिलिंग का सॉइल है वो भी यहीं के यहीं हमें मिल गया। तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, तो हमारा कंसिडरेशन कैसा हो गया, इकोनॉमिकल। तो हम बात कर रहे हैं for balancing earthwork. Earthwork को बैलेंस करने के लिए हम इस तरीके की कंडीशंस को यूज कर रहे होते हैं and make economical construction. हम कंस्ट्रक्शन को इकोनॉमिकल बनाने के लिए और अर्थवर्क को बैलेंस करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, partly in cutting and partly in filling. तो हम जो यहाँ पर कटिंग कर रहे हैं उसको ही यहाँ पर फिलिंग में यूज कर ले रहे हैं। तो इस तरीके से अगर हम canal cross sections को देखें तो डिफरेंट तरीके से डिफाइन हो सकता है, कटिंग में भी डिफाइन हो सकता है, फिलिंग में भी डिफाइन हो सकता है, और किस तरीके से डिफाइन हो सकता है, partly in cutting and partly in filling हमारा डिफाइन हो सकता है। अब हम आगे की बात करते हैं एक एक करके, ठीक है। तो हमारा जो canal cross section है, मैं partly in cutting and partly in फिलिंग की बात करूंगा, इस क्रॉस सेक्शन की बात करूंगा, बल्कि इनके लिए भी जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं वो मैं यहाँ पर मेंशन करवा दूंगा आपको, ठीक है। तो परेशान होने की बिल्कुल। या फिर देखो इस सेक्शन को पार्टली इन फिलिंग भी बोलते हैं और इन बैंकिंग भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इन बैंकिंग। बैंकिंग का मतलब साइड में आप bank बना रहे हैं और उस bank की बात कर रहे हैं, तो इन बैंकिंग। तो canal cross section in filling या canal cross section in banking दोनों एक ही हैं, और canal cross section in cutting अलग है, उसको हमने यहां पर बनाया, ठीक है। अब नीचे वाला पोर्शन, अब देखो, अब अगर हम बात करें 1 और 2, 1 और 2, तो अगर पार्टली इन फिलिंग है और पार्टली इन कटिंग है तो कभी सप्लाई लेवल नीचे हुआ, कम हुआ तो नीचे आ जाएगा, यानी फुल सप्लाई लेवल नीचे आ जाएगा। और अगर ज़्यादा होता है तो bank के कारण ऊपर हो जाएगा, या बरसात वगैरह का सीजन आया, फ्लड वगैरह आया तो ऊपर गया और वन में ये bank के कारण सपोर्टेड हो जाएगा। तो दोनों तरफ से सपोर्ट हो रहा है यानी, तो इसलिए यहाँ पर दो दो FSL बनाए हुए हैं, फुल सप्लाई लेवल मैंने बनाए हुए हैं। अभी तुम्हें बात समझ में आई, दो दो फुल सप्लाई लेवल क्यों दिख रहे थे, दो दो फुल सप्लाई लेवल क्यों दिख रहे थे, ये बात समझ में आ गई या नहीं? तो इस तरीके की बात हमने की। और अब हम बात करते हैं यहां पर आगे की सेक्शन की, ठीक है। तो ये जो है तो होता है, इसको हम बोलते हैं कैनाल बेड। जो नीचे का पोर्शन होता है, बिल्कुल बॉटम मोस्ट पोर्शन होता है, तो वो हम बोला जाता है कैनाल बेड। और जो ये साइड पोर्शन होता है इसको बोला जाता है साइड स्लोप, कैनाल का साइड स्लोप। इसके ऊपर अगर हम चलें तो ये जो यहां से एक्सकेवेटेड वर्क निकाला गया है उसके थ्रू जो यहां पर फिलिंग की गई है उसको हम बोलते हैं bank या स्पॉइल bank बोलते हैं। थोड़ी देर बाद बताऊंगा स्पॉइल bank क्यों बोला जाता है। हम बोल सकते हैं इनको स्पॉइल bank, लेकिन स्पॉइल bank की थोड़ी सी डेफिनेशन अलग दी गई है, ठीक है। अब bank क्यों होते हैं? तो bank का काम होता है जो भी वाटर इस कैनाल में बह रहा है उस वाटर को रिटेन्ड करना, इसके प्रॉपर शेप के अकॉर्डिंग, प्रॉपर ज्योमेट्री के अकॉर्डिंग इसको रिटेन करना किसका काम होता है? bank का। दूसरा, इरोजन को रोकना। इरोजन को रोकना, इरोजन को कैसे? अगर मान लो फ्लड आ गया तो ये फ्लड आने के कारण जो भी है पानी की डेप्थ बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी और बढ़ती जाएगी, तो साइड वाइज इरोजन भी बढ़ते जाएंगे यानी, और विड्थ बढ़ती गई तो चेंजेस आएंगे, और चेंजेस आएंगे मतलब डिस्चार्ज चेंजेस आएगा और हमारा कैनाल एफिशिएंट नहीं हो पाएगा। तो हमारा प्रोटेक्शन करना किसका, हमारा प्रोटेक्शन करना एरियाज का, सराउंडिंग एरियाज का, जो भी सराउंडिंग एरियाज हैं उनको भी प्रोटेक्ट करना हमारा किसका काम होता है? हमारे bank का काम होता है, ठीक है। और भी कई सारे काम होते हैं, जैसे कि ये bank का जो ऊपर का सरफेस होता है वो एकदम फ्लैट हो जाता है, और अगर फ्लैट हो जाता है तो इस पे मूवमेंट करने के लिए, जैसे तुम्हें साइकिल ले जाना है, तुम्हें पैदल चल के जाना है, छोटी मोटी कनेक्टिविटीज होना है, जैसे रूरल एरियाज जो होते हैं, गांव के एरियाज जो होते हैं, वहां पर कनेक्टिविटी के लिए भी नहर के साइड वाला पोर्शन आप यूज कर रहे होते हैं। वहां पर साइकिल चलाते हो मजे से, वहां पर घूमने भी जाते हो, मॉर्निंग वॉक इवनिंग वॉक जाते हो, या वहां पर एफॉरेस्टेशन भी कर सकते हो, मतलब पेड़ भी लगा सकते हो, पेड़ भी लगा सकते हो। तो इन सभी के लिए यूज होता है। तो देखिएगा यहां पर ये वाला पोर्शन जो है वो सर्विस रोड के लिए यूज किया गया है। किसके लिए? Service road. Service road का मतलब होता है जब भी कैनाल का इंस्पेक्शन करना होगा तो इस रोड पर आकर के आप इंस्पेक्शन कर सकते हो, या फिर छोटी मोटी कनेक्टिविटी के लिए दो जगह हैं उनके बीच में कैनाल जा रही है और उनकी कनेक्टिविटी के लिए कैनाल के साइड बाय साइड हमने रोड प्रोवाइड कर दी, तो एक छोटा मोटा वाहन जैसे साइकिल हुआ, स्कूटर हुआ, टू व्हीलर्स हुए, या फिर कई जगह बड़ी बड़ी रोड्स भी प्रोवाइड करते हैं तो वहां पर फोर व्हीलर भी निकल जाते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से कनेक्टिविटी के पर्पज से भी हम इनको यूज कर सकते हैं, तो उसको बोला जाता है सर्विस रोड, ठीक है। और अगर तुम सर्विस रोड पे चल रहे हो तो हो सकता है यहां पर कोई जानवर भी चल रहा हो, कोई एनिमल हो। अगर कोई एनिमल होगा तो वो क्या करेगा, वो यहां से आएगा और धीरे धीरे आकर के डुबकी लगा जाएगा इस नहर में, इस कैनाल में डुबकी। तो उनकी एंट्री रोकने के लिए, या तुम्हारी ही साइकिल यहां चल रही है, रात का समय है और तुमने कहा कि तुम्हारी मोटरसाइकिल यहां पर चल रही है और रात का समय, सॉरी <clears throat> रात का समय है, तो तुम्हारी मोटरसाइकिल अनियंत्रित हो जाए, अनियंत्रित हो जाए यानी अनबैलेंस्ड हो जाए, तो क्या तुम सीधे आकर के नहरों में गिरोगे? तो वहां पर एक बाउंड्री बना दी जाती है जिसको हम बोलते हैं डॉलास, ठीक है। तो जैसे ये सर्विस रोड है, समझिएगा बात को, <clears throat> ये सर्विस रोड है, सर्विस रोड के साइड पे एक छोटी सी वॉल बना दी जाएगी जिसे हम बोलेंगे डॉलास। क्या बोलेंगे? डॉलास, DOWLAS, डॉलास भी बोलते हैं या dowla भी बोला जाता है, केवल इतना ही पोर्शन इसको बोला जाता है। तो इतनी बाउंड्री बना दी, आप यहाँ पर आप सेफली मूव कर सकते हैं, जो भी जानवर हैं यहाँ पर सेफली मूव कर सकते हैं, उनके नहर में, कैनाल में गिरने के या चैनल में गिरने के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, ये पोर्शन जो है इसको कहा जाता है berm, और berm से काफी सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखिएगा जो हमारा bank है कैनाल bank, कैनाल bank के टो पॉइंट से लेकर के टॉप एज ऑफ कटिंग, ठीक है, कैनाल पॉइंट के टो से होकर के, टो ऑफ bank से होकर के टॉप एज ऑफ कटिंग के बीच का जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होता है उसको हम बोलते हैं berm. <coughs> तो berm क्या है? एक मार्जिनल डिस्टेंस है। berm क्या है? कुछ भी नहीं है, berm क्या है? एक मार्जिनल डिस्टेंस है। मार्जिनल डिस्टेंस क्यों बोल रहे हैं? मान लीजिए कभी यहां पर बहुत तेज पानी का बहाव हुआ और बहुत तेज पानी का बहाव हुआ, धीरे धीरे पानी का लेवल बढ़ जाएगा और bank बिल्कुल बगल में होंगे तो bank को इरोड कर देगा या नहीं? bank को क्या करेगा? इरोड। तो bank का इरोजन बचाने के लिए थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं और इस हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में पानी थोड़ा सा शांत हो जाएगा, जिसके कारण इरोजन ऑफ bank रुक जाता है, bank का इरोजन रुक जाता है। तो हमारा मेंटेनेंस वर्क भी साथ ही साथ चलता रहता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्या करता है, ये जो berm है यहां पर बहुत तेज डिस्चार्ज था, बहुत तेज पानी था, यहां पर कुछ शांत हो जाएगा यानी इस पोर्शन में जाके, और जब कुछ शांत होगा उस पोर्शन में जाके तो मतलब कैनाल को रेजाइम कंडीशन अटेंड करने में भी हेल्पफुल करेगा। तो ये जो berm पोर्शन है प्रोटेक्शन ऑफ bank तो कर ही रहा है, साथ ही साथ क्या कर रहा है, कैनाल को रेजाइम कंडीशन को अटेन करने में भी हेल्पफुल हो रहा है। इन फ्यूचर अगर हमें जरूरत पड़ी तो देखिएगा ये जो पोर्शन है कैनाल का, ये एक एक्स्ट्रा पोर्शन है नहीं, इतना जो सॉइल है वो एक्स्ट्रा पोर्शन है, तो ये फ्यूचर स्कोप देता है कैनाल को वाइड करने के लिए, कैनाल की वाइडनिंग के लिए क्या दे रहा है, फ्यूचर स्कोप भी प्रोवाइड कर रहा है कि भैया इतना और सॉइल आप यहां से अभी एक्सकेवेट कर सकते हैं, तो bank पूरा इस तरीके से प्रॉपरली आ जाएगा, ठीक है। या फिर सिल्टिंग वगैरह हो गई तो सिल्टिंग होने पे क्या होगा, ये जो देखिएगा ये इस तरीके से अगर मैं बात कर रहा हूं, यहां पर दूसरे पेन से बना देता हूं, यहां पर अगर सिल्टिंग हो गई, ये सिल्टिंग हो गई, तो सिल्टिंग होने में कैपेसिटी कम हो जाती है या नहीं, और कैपेसिटी कम हो जाती है तो फिर से इसको क्या करना पड़ेगा, एक्सकेवेट करना होगा। तो इस पोर्शंस को भी हम सिल्टिंग, ये हमारा क्या हो गया, सिल्टिंग हो गई है, तो उस कंडीशन में जो berm होते हैं वो फ्यूचर स्कोप प्रोवाइड करते हैं हमारे आगे आने का। या फिर bank यहां से इरोड हो गया, सपोज bank को बचाने के लिए berm दिया लेकिन फिर भी bank इरोड हो गया, और bank इरोड हो गया तो एज अ बोरो पिट भी इनको यूज कर सकते हैं। बोरो पिट का मतलब है एक ऐसी जगह के फॉर्म में यूज कर सकते हैं जो कि हमें बचाएंगे, जहां से सॉइल को निकाला जा सकता है, एक्सकेवेट कर सकते हैं। तो फ्यूचर स्कोप ऑफ वाइडनिंग का मतलब क्या हुआ, एज अ बोरो पिट भी इनको यूज किया जा सकता है। जैसे सिल्टिंग किया, अगर तुम बिल्कुल यहां से बनाते तो सिल्टिंग में थोड़ा सा और सॉइल नीचे का निकाल लिया berm का, फिर आगे और निकाल लिया, फिर आगे और निकाल लिया, तो एज अ बोरो पिट यूज होते जा रहे हैं या नहीं, तो एज अ बोरो पिट भी इनको हम यहां पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या क्या टर्मिनोलॉजी पढ़ी, कैनाल बेड पढ़ा, कैनाल साइड स्लोप पढ़ा, हमने berm के बारे में जाना और हमने bank के बारे में जाना, हमने साथ साथ सर्विस रोड के बारे में भी जाना और हमने साथ साथ डॉलर्स के बारे में भी जाना है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी पे चलते हैं, थोड़ा सा सुन लो, मैं सारी चीजें लिखवाऊंगा, ठीक है, थोड़ा सा सुन लो, पहले समझ लो एक ही बार में क्रॉस सेक्शन क्या है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, यहां पर होता है स्पॉइल bank. स्पॉइल bank क्या होता है, देखो जो ये तुम कैनाल का क्रॉस सेक्शन बना रहे हो वो बैलेंसिंग अर्थवर्क, अर्थवर्क बैलेंसिंग का मतलब है cutting is equal to filling. तुम क्या करना चाह रहे हो, cutting is equal to filling. जितना कटिंग में मटेरियल निकल के आए वो किसके बराबर हो, फिलिंग के बराबर हो। बट इन केस तुम्हें कटिंग ज्यादा करनी पड़ी, कटिंग ज्यादा करनी पड़ी और फिलिंग कम करनी पड़ी, तो कटिंग ज्यादा करनी पड़ी मतलब यहां से एक्सकेवेटेड मटेरियल ज्यादा है फिलिंग कम है, तो तुम क्या करोगे, उसी पे जितनी हमारी रिक्वायरमेंट है bank के लिए, एक bank बनाने के लिए जितनी रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट फुलफिल हो गई है, उसके बाद भी एक्सकेवेशन कंटिन्यू है, तो हम क्या करेंगे, कुछ एक्स्ट्रा bank की विड्थ प्रोवाइड कर देंगे या bank की एक्स्ट्रा हाइट प्रोवाइड कर देंगे। तो जो एक्सेस मटेरियल है, अगर मान लीजिए cutting is greater than filling हो जाता है तो कुछ एक्सेस मटेरियल निकल करके आएगा और उस एक्सेस मटेरियल को भी bank की रिक्वायरमेंट कंप्लीट होने के बाद उसी के साथ प्लेस कर दिया जाता है, उसी के साथ प्लेस, तो उसको बोल दिया जाता है स्पॉइल bank. जो एक्सेस मटेरियल है bank का उसको बोला जाता है स्पॉइल bank बोल दिया जाता है। तो bank या स्पॉइल bank एक ही चीज है, बट उनके नाम थोड़े से डिफरेंट हो गए हैं उनके पर्पस के विषय। bank मतलब जितनी रिक्वायरमेंट है उतना हमने बनाया है, स्पॉइल bank मतलब कुछ एक्स्ट्रा बना दिया है, ठीक है। तो bank और स्पॉइल bank अभी क्लियर हुआ दोनों में अंतर क्या है, बट हम दोनों को अल्टरनेटिवली एक दूसरे के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फ्री बोर्ड हमने डिस्कस किया होता है। फ्री बोर्ड क्या होता है? फ्री बोर्ड होता है वर्टिकल डिस्टेंस या marginal distance between top level of bank and full supply level, between top level of bank and full supply level. और हमने बात की हुई थी जो भी ये फ्री बोर्ड है ये कैनाल के साइज पर डिपेंड करेगा। कैनाल का साइज का मतलब है कि कैनाल से डिस्चार्ज कितना हो रहा है। डिस्चार्ज जैसे जैसे चेंज होगा वैसे वैसे हमारा फ्री बोर्ड चेंज होता जाता है। तो 0.5 मीटर से लेकर के 0.9 मीटर के बीच में कुछ भी हो सकता है depending on size of canal, या हम बोल सकते हैं डिपेंडिंग ऑन डिस्चार्ज। उसके बेसिस पे हमारा फ्री बोर्ड डिफाइन किया जाता है। अब नेक्स्ट बात करें तो यहां पर हमने एक टर्म लिया है काउंटर berm. काउंटर berm होता क्या है? काउंटर berm थोड़ा सा समझ लेना कि क्या होता है, ठीक है। ये साफ कर दूं NSL, ठीक है। तो ये नोट कर लिया canal cross section, इतना सा नोट कर लो canal cross section और डायग्राम बना लो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिएगा जब भी यहां से पानी निकल करके आएगा तो पानी निकलने के लिए हम क्या करते हैं, एक यहां पर सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन निकल करके आती है। क्या निकल करके आती है? Saturation gradient line. और अगर हम सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन की बात करते हैं तो सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन एक तरीके से सीपेज की ही एक लाइन होती है। और अगर ये सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन है तो किसी भी केस में अगर हम बात करें, किसी भी केस में इसकी जो डिस्टेंस है bank से 0.5 मीटर मेंटेन होना चाहिए, 0.5 मीटर मेंटेन होना चाहिए, ठीक है। bank से तो 0.5 मीटर मेंटेन है, बट अगर फुल सप्लाई लेवल इस लेवल के ऊपर चला गया, कटिंग वाले पोर्शन के ऊपर चला गया, तो ये बताओ क्या ये यहां पर जो हमारा सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन आएगी कुछ इस तरीके से आएगी या नहीं?
ये हमारा इस तरीके से हम ड्रॉ करते हैं कि कटिंग का टॉप पोर्शन यहाँ 0.5 मीटर बना के रखे। अगर ये मान लो फुल सप्लाई लेवल ऊपर पहुंच गया तो क्या अब ये डिस्टेंस 0.5 मीटर होगी या नहीं? तो उस डिस्टेंस को 0.5 मीटर हमें मानने के लिए, बचाने के लिए हम पीछे साइड पे भी नेचुरल सरफेस का कुछ कवरिंग कर देते हैं, जिसे हम बोलते हैं काउंटर berm. तो काउंटर berm जो होता है वो सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन को एक कवर प्रोवाइड करने के लिए होता है, जिससे कि bank पोर्शन इरोड ना हो, bank पोर्शन बहना चालू ना करे। और अगर सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन अगर यहां पर आ गई और 0.5 मीटर का यहां पर डिस्टेंस अवेलेबल नहीं है तो वो क्या करेगा, इस मटेरियल को इरोड करना स्टार्ट हो जाएगा या सीपेज के कारण यहां से बाहर, तो डाउन स्ट्रीम साइड में या बाहर साइड में पानी का लॉसेस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस लॉसेस को रोकने के लिए हमें 0.5 मीटर सैचुरेशन ग्रेडियंट लाइन और bank के साइड में 0.5 मीटर का मिनिमम डिस्टेंस प्रोवाइड करना जरूरी होता है। तो उसके लिए हम क्या प्रोवाइड करते हैं, काउंटर berm, मतलब यहां पर भी कुछ सॉइल या फिलिंग मटेरियल यहां पर भी पुटअप कर देंगे, जिसके कारण ये पानी बाहर की साइड प्रेशर ना लगाए और बाहर की साइड ना निकले, सीपेज ना हो। तो ये सारी टर्मिनोलॉजी है हमारी किसकी, कैनाल क्रॉस सेक्शंस की। अभी क्लियर है सभी को? सभी को ये बात क्लियर है? अब यहाँ पर जो भी डाउट हैं एक एक करके हम उसको डिस्कस करेंगे, उनके सारे पैरामीटर डिस्कस करेंगे और आगे बढ़ते हुए हम चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, साइड स्लोप की। तो साइड स्लोप की अगर मैं बात करता हूं, तो साइड स्लोप की अगर हम बात करते हैं तो इन कटिंग अगर हम बात करते हैं, इन कटिंग में जो साइड स्लोप लिया जाता है वो 1 horizontal to 1 vertical to 1.5 horizontal to 1 vertical लिया जाता है। कभी भी साइड स्लोप अगर लिखा रहा है तो इसको 1:1 लिखा जाता है। 1:1 का मतलब क्या है, 1 हॉरिजॉन्टल टू 1 वर्टिकल, और ये होता है 1.5 रेशियो 1, तो ये 1.5 रेशियो हॉरिजॉन्टल टू वर्टिकल हो जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें तो इन फिलिंग की कंडीशन में जो साइड स्लोप लिया जाएगा वो कितना लिया जाएगा, 1.5 horizontal to 1 vertical to 2 horizontal to 1 vertical लिया जाता है, ठीक है। अब आपसे एक क्वेश्चन यहां पर पूछ सकता है, क्या भैया बताओ कटिंग में स्लोप क्या होता है, साइड स्लोप कितना लेते हैं, कटिंग में जो साइड स्लोप लेते हैं वो कितना मेंशन किया जाता है। तो देखो यहां पर अगर मैंने बात की है, यहां पर देखो डायग्राम बना देता हूं, ये साइड स्लोप है, ठीक है। कटिंग में साइड स्लोप का मतलब ये है कि 1 to 1.5 horizontal to 1 to Sorry one vertical. अगर हम बात करें तो इस तरीके स्लोप यहां पर, ये थीटा स्लोप यहां पर डिफाइन हो सकता है। ये कंडीशंस हमारा बोलने का। तो आपसे क्या पूछेगा कि भैया बताइए कटिंग में साइड स्लोप ज्यादा होता है, कौन सा, किस कंडीशन में साइड स्लोप ज्यादा होता है या स्टीपर होता है, इन कटिंग या इन फिलिंग, इन कटिंग या फिलिंग, कटिंग में ज्यादा होता है या फिलिंग में ज्यादा होता है। तो देखिएगा अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर one horizontal to one vertical, one horizontal to one vertical, ठीक है, उसी कंडीशन में यहां one horizontal to one vertical है, यहां पर कितना है 1.5 हॉरिजॉन्टल टू 1 वर्टिकल। तो 1.5 हॉरिजॉन्टल कहां, यहां आ जाएगा यानी, और 1 वर्टिकल की बात कर रहे हैं तो ये 1 वर्टिकल आ गया, तो 1.5 हॉरिजॉन्टल टू 1 वर्टिकल। अब मुझे बताओ, तो अगर जो कंडीशन है ये स्लोप यहां से डिफाइन है थीटा 1 और ये स्लोप यहां से डिफाइन है थीटा 2, तो मुझे बता दो कौन सा स्लोप ज्यादा हो रहा है, थीटा 2 ज्यादा स्टीप हो रहा है। तो ध्यान रखिएगा, in cutting the slope is always steeper than the slope in the filling. अगर हम बात करते हैं तो जो हमारा फिलिंग का स्लोप है वो हमेशा फ्लैटर रहेगा कटिंग के स्लोप से। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लिखिएगा, in cutting slope is steeper than the side slope in filling, side slope in filling. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। <coughs> इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। तो ये चीज हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कैनाल साइड स्लोप के बारे में। ये ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चन है बच्चों, पूछे गए क्वेश्चन है, इसलिए मैं यहाँ पर इन सभी को डिस्कशन कर रहा हूं आपके साथ। ठीक है, नोट कर लिया इसको, बहुत बढ़िया। चलो अब आगे बढ़े। सेकंड हम बात करेंगे berm की। सेकंड हम बात करेंगे berm की, ठीक है। berm, इसमें लिखिएगा, it is a horizontal distance, it is horizontal distance between toe of bank and top level of cutting, top level of cutting. बिल्कुल सिंपल सी डिस्टेंस है, बस ध्यान रखना है कैसी डिस्टेंस है, horizontal distance. Horizontal distance between the Between the toe of bank and top level of cutting, या कई बुक्स में इस तरीके से लिखा हुआ है and the top edge of cutting. तो टॉप एज ऑफ कटिंग भी आप इसको <coughs> मेंशन कर सकते हो। In the top edge of cutting, उसके बीच में जो डिस्टेंस होती है उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलते हैं क्या, berm बोलते हैं। अगर हम बात करें तो पर्पस, अगर हम बात करें तो पर्पस क्या है berm के, berm प्रोवाइड करने का पर्पस क्या है, पर्पसेस। तो पर्पसेस की बात करते हैं। पहला purpose protection of banks, protection of banks, banks का प्रोटेक्शन करना against erosion, against erosion, erosion के अगेंस्ट bank को प्रोटेक्ट करना, वो भी हमारा किसका है, वो हमारा berm का पर्पस होता है, ठीक है। दूसरा, helps in achieving regime condition, regime condition, canal को रेजाइम कंडीशन अचीव करने के लिए अगर हम बात करते हैं तो हम क्या प्रोवाइड करते हैं, हम प्रोवाइड कर रहे होते हैं बर्म्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। Next, provide future scope of widening the, future scope for widening the canal, for widening the canal, canal को वाइडनिंग करने के लिए <clears throat> फ्यूचर स्कोप भी प्रोवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, हाँ, can be used as borrow pit, borrow pit for excavating soil, excavating soil. Soil को अगर एक्सकेवेट करना हुआ तो इनको किस तरीके से यूज किया जा सकता है, इनको एज अ बोरो पिट भी हम यूज कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हैं पर्पस। अब देखो कई लोगों के मन में डाउट आ रहा होगा, सर ये जो berm है इसकी जो डिस्टेंस है वो कितनी लेते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस तो बोला, ये डिस्टेंस कितने, तो देखो ये डिस्टेंस डिपेंड करती है इस कटिंग के स्लोप पर और इस फिलिंग के स्लोप पर। ये डिस्टेंस किस पर डिपेंड करती है, इस कटिंग के स्लोप पर नीचे के, और जो bank का फिलिंग का स्लोप है, इन दोनों स्लोप पर डिपेंड करती है कि हमें berm की स्लोप कितना प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो berm की स्लोप साथ ही साथ वो डिपेंड करती है डिस्टेंस पे कि ये फ्री बोर्ड का डिस्टेंस कितना है डी पे, यानी इस पर भी हमारा डिपेंडेंसी कर रही होती है। तो इसको हम डायरेक्टली नहीं लिख सकते हैं कि कितना प्रोवाइड करना है, जितना भी आप स्लोप प्रोवाइड करेंगे उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशंस की जाती है और उस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग हम berm की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। ये मान लीजिएगा, ऐसा कोई एग्जैक्ट डाटा नहीं दिया गया है कि berm की distance 1 metre, 2 metre, 3 metre, 4 metre होगा, बट इतना ज़रूर बताया गया है कि ये जो फिलिंग का स्लोप है, कटिंग का स्लोप है और इस फ्री बोर्ड पे डिपेंडेंसी होती है। मेनली हम बोलेंगे कटिंग का स्लोप और फिलिंग के स्लोप पर डिपेंडेंसी होती है कि इनका स्लोप कितना लेना है, उसके बाद ही हम डिसाइड करते हैं कि किस तरीके से लिया जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है। तो ये सारी कंडीशंस आपकी किसकी हो गई हैं, berm के बारे में, <coughs> सॉरी berm के बारे में ये सारी कंडीशन हो गई है। और ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है which of the following is not an objective या purpose of berm, which of the following is not an objective और पर्पस ऑफ berm. तो आपको ऑप्शंस लिख के देगा, आपको पहचानना पड़ेगा कौन सा पर्पस नहीं है। तो ये तो सारे पर्पस हो गए हैं berm प्रोवाइड करने के पर्पस, क्या क्या हमने यहाँ पर लिख लिए है। क्लियर है सभी को इतनी बात? ठीक है, ये चीज़ भी लिख ली है सभी ने, ये चीज़ भी लिख ली है, ये भी मेंशन कर लेना इस डायग्राम को बना करके। I hope चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। canal cross section में रटने की जरूरत नहीं है। ये देखो कई लोग कंफ्यूज रहते हैं, कई लोगों ने मेरे को मैसेज भी किए हुए थे कि सर वो क्रॉस सेक्शन वाला, मैंने बोला था कि बेटा क्रॉस सेक्शन वाला करवाऊंगा लेकिन थोड़ा टाइम पेशेंस लीजिएगा। तो क्रॉस सेक्शन वाला पोर्शन ही हम यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं। ठीक है, तो बिल्कुल अभी तक इरीगेशन में मेरे ख्याल से तो शायद ही कोई चीज़ छूटी हुई है। हाँ, सेडिमेंट ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म जो कि Gate और ESE का सिलेबस में मेनली पूछा जाता है, वो हमने इसमें कवर अप नहीं किया है, उसके लिए मैं सेपरेटली कवर अप कर दूंगा। ठीक है, जो भी Gate और ESE की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए वो सेपरेटली कवर अप कर दूंगा। तो सेडिमेंट ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म से ज़्यादातर जेई और एई लेवल में क्वेश्चंस नहीं पूछे गए हैं अभी तक, ऐसा देखा गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इसकी बात कर ले। हाँ, free board. Next third point हमारा क्या है, फ्री बोर्ड। अगर हम फ्री बोर्ड की बात करें तो फ्री बोर्ड क्या है, वर्टिकल डिस्टेंस और margin. It is vertical distance और margin between top of bank या between top level of bank and full supply level in the canal, in the canal, full supply level in the canal और टॉप ऑफ bank या टॉप लेवल ऑफ bank के बीच में जो भी वर्टिकल डिस्टेंस होगी या मार्जिन होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे free board. And it depends on size of canal, canal के साइज पे डिपेंड करता है। Next point, free board generally taken as 0.5 meter to 0.9 meter depending upon discharge, depending upon discharge in canal, Upon discharge in canal. तो देखो एक पूरी टेबल बनी हुई है। अगर हम बात करते हैं तो 5 क्यूमिक तक हम 0.5 लेते हैं, 5 से अगर हमारा 10 होता है तो हम 0.6 लेते हैं, और शायद 10 से 30 होता है तो 0.75 लेते हैं, और फिर 30 से ज़्यादा होता है तो 0.9। तो वो टेबल मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा फिर कभी, लेकिन उसकी रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है। केवल इतना पता होना चाहिए कि 0.5 से लेकर के 0.9 मीटर होना चाहिए, 0.5 से। तो ये डाटा कई बार पूछ लेता है कि ये डाटा कितना हो सकता है, तो डिपेंडिंग अपॉन डिस्चार्ज इस तरीके का होना चाहिए हमारा। फ्री बोर्ड की बात करती है हमने कि फ्री बोर्ड इतना <coughs> सॉरी फ्री बोर्ड इतना होना चाहिए, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो इस तरीके का होना चाहिए। चलो नेक्स्ट किसकी बात कर लें हम, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं किसकी, बैंक्स की। चलो नेक्स्ट बात कर लेता हूं मैं बैंक्स की। ये SBI वगैरह मत समझ लेना bank, ठीक है। तो अगर हम बात करें, हाँ स्टोर करना काम होता है उनका भी, उनका काम होता है मनी को स्टोर करना, और इसका काम किसको स्टोर करना है, इसका काम स्टोर करना है सॉइल को स्टोर करना, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं primary purpose of bank is to retain the water into the canal. Canal में वाटर को रिटेन करना ही, ठीक है, हमारा प्राइमरी पर्पस होता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं तो प्राइमरी पर्पस होता है वाटर को रिटेन। कब? If full supply level increases, full supply level increase. देखो फुल सप्लाई लेवल पहले यहां था और यहां से जैसे ही ऊपर पहुंचा फुल सप्लाई लेवल, उस समय इस पानी को रिटेन करने की जरूरत है, और रिटेन किसने किया, दोनों साइड से बैंक्स ने किया हुआ है। तो if full supply level increases, या आप लिख सकते हो if supply increases, if supply increases, supply भी अगर इंक्रीज होती है तो उस कंडीशन में वाटर को रिटेन करने का काम कौन करते हुए है, bank. Next, secondary they provide, या इस तरीके से secondary these banks provide service road for connectivity and inspection of canal, inspection of canal. These can also be used for afforestation, ठीक है। अच्छा, तुम लोग को राइटिंग तो समझ में आती है ना, ऐसा कोई इश्यूज तो नहीं चल रहा है ना, बता देना यार, मैं थोड़ा सा और कोशिश करूंगा, ठीक है। Secondary, these banks provide service road cap letters की जो साइज है उसमें प्रॉब्लम आ रही हो या किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ let me know, ठीक है। Secondary, these banks provide service road for connectivity, service road को प्रोवाइड करते हैं कनेक्टिविटी के लिए, and inspection of canal, connectivity के लिए भी प्रोवाइड करते हैं और इंस्पेक्शन करने के लिए भी हम क्या करते हैं, प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। And can also be used for afforestation, मतलब यहां पर आप पेड़ पौधे भी लगा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, जो सर्विस रोड है, तो सर्विस रोड की जो विड्थ है वो कितनी ली गई है, तो ध्यान रखिएगा, service road can be wide up to 1 metre. Generally जो होता है, हम सर्विस रोड का डाटा कई बार पूछा तो नहीं गया है, बट हम बात करते हैं कि सर्विस रोड कितना हो सकता है, 1 मीटर तक हो सकता है। मिनिमम जो हम बात कर रहे हैं वो 1 मीटर से स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना, सर्विस रोड हमेशा कैनाल के फुल सप्लाई लेवल से 0.4 से लेकर के 1 मीटर तक होगा, ठीक है। Next point, service road is provided 0.4 metre to 1 metre above full supply level. Full supply level से हमेशा 0.4 से 1 मीटर की ऊंचाई पर ही हमारा सर्विस रोड होना चाहिए। देखो, तो अगर हम बात करें जिससे क्या हो, वहां पर पानी ना भरे, तो देखो फ्री बोर्ड भी हमने कितना लिखा था, 0.5 से 1 मीटर लिखा था, और ये भी कितना है, 0.4 से 1 मीटर, तो लगभग सिमिलर हो गई चीजें या नहीं, लगभग चीजें कैसी हो गई हैं, सिमिलर हो गई हैं या नहीं। अगर आपने 0.9 मीटर भी इतना प्रोवाइड किया, 1 मीटर ऊंचाई यहां पर सर्विस रोड की कर दीजिएगा, 0.1 मीटर, सॉरी 1 मीटर बोल रहा हूं, 0.1 मीटर प्रोवाइड कर दीजिएगा, तो उससे हम यहां पर निकाल करके आ सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा, ये जो वाइड अप टू 1 मीटर लिखा है, तो ये मिनिमम डाटा है, मिनिमम इतना होना चाहिए, ठीक है। और अगर हाइट की बात कर रहे हैं तो 0.4 मीटर से 1 metre free supply, full supply level के ऊपर इतना होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा bank की बात हो गई है, ये हमारा सर्विस रोड की बात हो गई है। अब सर्विस रोड का हमें क्या करना है, सर्विस रोड को हमें सेफ्टी प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो अगर हम बात कर रहे हैं सर्विस रोड की सेफ्टी प्रोवाइड करना है, तो <coughs> उसके लिए हमने क्या बनाया था, डॉलार्स बनाए थे, ठीक है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे डॉलार्स की।
अरे समझ में आ रहा है ना तुम लोगों को? बिल्कुल ठीक है। तुम लोग यार एक तो जब मैं तुम्हें क्वेश्चंस कराता हूँ या क्वेश्चंस देता हूँ तो तुम उसका भी कमेंट नहीं करते हो, मुझे समझ में नहीं आता है तुम लोग को समझ में आ रहा है या नहीं, ठीक है। डाउट सेशन में तुम लोग आ नहीं रहे हो तो पता नहीं है डाउट आ भी रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। अगर पढ़ रहे होते तो डाउट आएंगे, ठीक है। चलो तो डॉलर्स, मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि आप लोग मैक्सिमम चीज़ें यहीं से कवर अप कर सकें, ठीक है। डॉलर्स की बात कर रहे हैं तो इसलिए मैं थोड़ा देखो एक और चीज़ बात करना चाह रहा हूँ। सभी लोग बोल रहे हैं सर एग्जाम तक ये सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा या नहीं, तो बेटा मैं मानता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम कवर अप नहीं कर सकते हैं, तो कुछ कंडीशंस ऐसी आ गई थी जिसमें हम कवर अप नहीं कर पाए। मानता हूँ थोड़ी सी डिले हुआ है चीज़ें, अब मैं कवर अप करने की कोशिश करूँगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ कि मैं कुछ चीज़ें छोड़ छोड़ के तुम्हें आगे पढ़ा दूँ और उस डेट तक कंप्लीट कर दूँ, ठीक है। इस कंडीशंस में क्या होगा, आज तुम एक बार इरिगेशन पढ़ लोगे, तुम्हें लगेगा हाँ तुमने कर लिया है, बट कुछ चीज़ें छूट जाएंगी जो कभी ना कभी आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी। तो जितना अभी तक पढ़ लोगे एग्जाम के पहले तक वो तो आप पूरा पढ़ के जाइएगा, उसके आगे का कोशिश कीजिएगा कहीं से आप थोड़ा बहुत कवर अप कर सकें। नहीं कर सकते हैं तो ये एग्ज़ाम जिस तरीके से है दे लीजिएगा। नेक्स्ट एग्जाम तक हम ऐसा पढ़ लेंगे कि एक बार इरिगेशन पढ़ा हुआ है और हमेशा के लिए इरिगेशन पढ़ लिया, जैसे कि हमने सर्वे में भी किया हुआ है, जैसा कि आप जानते हैं रेलवे में भी किया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें थोड़ा सा कंसीडर कीजिएगा कि हमें बार बार एक ही चीज़ पे एफर्ट्स नहीं देना है, ठीक है। डॉलर्स, अगर हम डॉलर्स की बात करें तो हम बात करते हैं these are provided for safety of driver and animals who are moving on road, moving on road. These are <coughs> provided for the safety of drivers and animals who are moving on the road. जो कि हमारा मूविंग कर रहे हैं तो उनको सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए हम क्या प्रोवाइड करते हैं, उसको हम प्रोवाइड करते हैं dollars. And these structures are provided over the bank, over the bank.
bank के ऊपर प्रोवाइड करते हैं। देखो अब दो कंडीशन होती है, जो डॉलार्स होते हैं आपको यहां दिखाई दे रहा हो इसका स्लोप होगा, एक साइड पे स्लोप होगा, एक साइड पे स्ट्रेट होगा। तो ऐसा भी हो सकता है कि इस साइड पे स्लोप हो और ऐसा भी हो सकता है कि इस साइड पे भी तुम्हारा इस तरीके का डॉलार्स प्रोवाइड किया जाए, ये तुम्हारा डॉलार्स वाला स्ट्रक्चर इतना प्रोवाइड किया जाए। तो डिपेंडिंग ऑन कि कंडीशंस क्या है, जनरली स्लोपिंग वाला भी प्रोवाइड कर देते हैं और इस तरीके से फ्लैट भी प्रोवाइड कर देते हैं। तो आपसे कई बार पूछ लेगा कि डॉलार्स का जो स्ट्रक्चर है उसके लिए स्लोप कितना होता है, डॉलार्स का जो स्ट्रक्चर है उसके लिए जो स्लोप होता है वो कितना होता है, या उसकी टॉप पर हाइट कितनी होती है, या टॉप विड्थ कितनी होती है। तो ध्यान रखिएगा, Dowlas are 0.3 metre high and having 0.3 metre to 6 metre width at top with side slope of 1 horizontal to 1 vertical to 1.5 horizontal to 1 vertical। ठीक है, ये हमारा यहां पर स्लोप रखा जाता है। ठीक है, एक मिनट, इसका जो स्लोप होता है फिलिंग, सॉरी ये तो हमारा किसका था, सॉरी ये कटिंग का था, ये किसका है, फिलिंग का। तो ये फिलिंग के बराबर रखा जाता है। तो हमारा क्या हो जाएगा, 1.5 horizontal to 1 vertical to 2 horizontal to 1 vertical. तो देखो यहां पर दोनों का स्लोप लगभग सेम दिख रहा है, तो मैं यहां पर ये दोनों का स्लोप कैसा बनाया, सेम। तो फिलिंग के स्लोप की तरह इसका साइड स्लोप हम रख रहे होते हैं। ठीक है, अगेन तो डॉलार्स की जो हाइट है वो कितना है, 0.3 मीटर हाइट मिनिमम, और टॉप विड्थ कितनी है, 0.3 टू 0.6, यानी ये विड्थ की बात कर रहे हैं 0.3 टू 0.6, और हाइट मतलब इस वाली हाइट की बात कर रहे हैं 0.3 मीटर ली गई है। और साइड स्लोप हमने बात की है फिलिंग के बराबर हो जाएगा 1.5 horizontal to 1 vertical to 2 horizontal to 1 vertical. <coughs> Apart from this dowlas जो होते हैं bank के इरोजन को भी रोकते हैं। कैसे? अगर ये डॉलार्स नहीं होगा तो यहां से क्या होगा, जो वाटर आएगा, जो पानी रेन आया, ये रेन हुई, और रेन वाटर के कारण यहां से पानी इरोड होके नीचे जाएगा, पानी नीचे जाएगा, और पानी नीचे जाएगा तो इस bank की जो सॉइल है उसको इरोजन करना स्टार्ट कर देगा। यानी तो अगेन डॉलार्स के होने के कारण ये bank से पानी तेजी से नीचे नहीं जाएगा और क्या होगा, इरोजन ऑफ बैंक्स को भी रोकते हैं। ठीक है, dowlas also prevent Also prevent the erosion of banks due to rain water. Rain water के कारण होने वाले इरोजन को कौन रोक रहा है? रेन वाटर के कारण होने वाले इरोजन को कौन रोकता है? डॉलाज रोक रहे होते हैं। तो आपको ये बात क्लियर हुई, आपको ये बात क्लियर हुई कि डॉलाज होते क्या हैं, उनका स्ट्रक्चर का जो हाइट, लेंथ, विड्थ क्या क्या होती है, ये सारी बातें क्लियर हुई। यानी तो ये सारी चीज़ें डॉलर्स के बारे में क्लियर हो। देखो एक डायग्राम बनाया हुआ है, उसी में हम सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं, ठीक है। आप कहो तो मैं डायग्राम मिटा देता हूँ, बट डायग्राम बने रहते तो थोड़ी सी और चीज़ें क्लियर होती रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट, काउंटर berm और बैक berm कितना था? 5 6। काउंटर berm और बैक berm, तो <clears throat> इसमें लिखिएगा, ठीक है। These structure provide safety against saturation gradient line, saturation gradient line by providing a cover of minimum 0.5 meter, by providing a cover of minimum 0.5 meter, ठीक है। Otherwise if these are not provided, then saturation gradient line may cut the bank, may cut the bank and causes problem, causes problem. अगर ये प्रोवाइड नहीं किया जाएगा तो ऊपर से सॉइल का ओवरबर्डन प्रेशर है, नीचे से पानी इस तरीके से आ रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, ये bank को अगर कट कर दिया है तो bank से 0.5 मीटर का कवर नहीं मिलेगा और bank से ये पानी बाहर आने लगेगा, सीपेज होने लगेगा और पानी का लॉसेस होने लगेगा, जो कि हमारे लिए प्रॉब्लम कॉज कर देता है। तो इतनी चीज़ें हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है कि ये किस तरीके से बात हो रही है, ठीक है।
सारी चीज़ें हो गई हैं। हमने क्या क्या कर लिया, कैनाल बेड की हमने पहले बात कर ली, साइड स्लोप की हो गई है, हमने फ्री बोर्ड की बात कर ली है, bank की बात कर ली है, काउंटर berm की बात कर ली है, berm की बात कर ली है। चलो एक और बचा है स्पॉइल bank, डॉलर्स की बात कर ली है, spoil bank. 7, spoil bank, ठीक है। If earthwork in filling in cutting is greater than earthwork in filling, if earthwork in cutting is greater than earthwork in filling, then the extra earth material earth material is deposited near the bank, comma, known as spoil bank, known as spoil bank। इनको क्या कहा जाता है? Spoil bank, <coughs> sorry, spoil bank कहा जाता है। तो आप लोगों के जितने भी क्वेरीज थे, क्या canal cross section को लेकर के सारे क्वेरीज अब क्लियर हुए या नहीं, या अभी भी कोई डाउट है? स्टिल अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं कि आपके डाउट क्या हैं। उन डाउट को लिया जाएगा और उनको सॉल्यूशंस भी दिया जाएगा, जल्दी ही उनका सॉल्यूशंस दिया जाएगा। अब ये चीज़ें तो हो गई। अब कैनाल में हमने पढ़ा था कैनेडीज लेसीज थ्योरी, वहां पर सीपेज का भी प्रॉब्लम, उसके पहले सीपेज की बात की थी, तो सीपेज के कारण एक और प्रॉब्लम जनरेट होती है जिसका नाम होता है तो water logging का टॉपिक भी आज हम यहाँ पर इसी के साथ कवर अप करते हुए चल रहे हैं। तो ये पूरा हुआ canal cross section के बारे में, जितना जितना हमें जानना था, जितना हमारे लिए ज़रूरी था, वो canal cross section के बारे में हमने सभी कुछ यहाँ पर जान लिया है। तो अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं इसी सेक्शंस के, जिसका नाम है water logging. क्या नाम है? Water logging. ठीक है, तो नेक्स्ट सेक्शन हम बात करते हैं water logging. अब मुझे ये बता दीजिएगा आप लोग कि water logging होता क्या है। लॉगिंग का मतलब क्या होता है? लॉक हो जाना, लॉक हो जाना, कहीं पर भर जाना, ठीक है। और वाटर का मतलब क्या है? Water logging, ठीक है। तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर एक प्लांट लगा हुआ है, ये यहाँ पर एक प्लांट लगा हुआ है, ठीक है, ये प्लांट लगा हुआ है, और इस प्लांट में अगर हम बात करते हैं, इस प्लांट में बात करते हैं तो इसके रूट्स इस तरीके से नीचे जा रहे हैं, ठीक है, ये रूट्स गए, रूट्स गए, कहीं यहां पर वाटर टेबल थी, कहीं यहां पर वाटर टेबल थी, ठीक है। साथ ही साथ आपने क्या किया यहां पर, रेन के कारण या आपने आर्टिफिशियली तरीके से क्या किया है, इरिगेशन किया हुआ है, इरिगेशन। तो इरिगेशन के कारण पानी नीचे आएगा, ये पानी नीचे आएगा, और एक कंडीशन यहां पर ऐसी बन रही है कि यहां पर कैपिलरी हो रहा है। क्या हो रहा है? कैपिलरी, ये कैपिलरी हो रहा है। और अगर मान लीजिए ये कैपिलरी जोन है, ये कैपिलरी जो हो रहा है वो कैपिलरी होते होते और ऊपर से पानी भी आ रहा है, और कैपिलरी के कारण जो भी पानी है वो इस तरीके से पानी होते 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 ऊपर तक पहुंच गया है, यहां तक पहुंच गया है। तो पहले ये बताओ, पहले हमने जो पढ़ा हुआ था ये जोन ऑफ एयर बोला था, जोन ऑफ एरेशन बोला था, और अब ये जोन ऑफ एरेशन किसके कारण, क्या इसमें जितने भी वॉइड्स थे, खाली जगह थी, क्या एयर का जितना भी जोन था, जितना भी एयर यहां पर जरूरी था, क्या वो सारा का सारा एयर पानी से भर गया है या नहीं? तो एयर यहां पर कुछ बचा, और एयर नहीं बचा तो क्या ये जड़ें जो भी हैं, सॉरी रूट्स हैं, क्या ये प्रॉपरली सांस ले पाएंगे? और प्रॉपरली सांस नहीं ले पाएंगे, ये पूरा का पूरा पानी में आ गया है, और पानी में आ जाने के कारण क्या होगा, क्रॉप खराब होने लगेगी, यील्डिंग क्या होने लगेगी, कम होने लगेगी। तो water logging का मतलब क्या है, जब कंप्लीटली वाटर टेबल से लेकर के ग्राउंड लेवल तक पूरा का पूरा जोन, पूरा का पूरा जोन किससे भर गया है, पानी से भर गया है। पूरा का पूरा जोन किससे भर चुका है, पानी से भर चुका है। और ये पानी कहां से कहां तक गया है, ये पानी नीचे से उठा है और पानी का लेवल बढ़ता गया है। पानी का लेवल क्या होता गया है, बढ़ता गया है, और पानी का लेवल इस तरीके से बढ़ता गया है और ये पानी कहां तक पहुंच गया है, ऊपर तक पहुंच गया है। और इस कंडीशन में एयर जोन खत्म हो गया है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, water logging बोलेंगे, water logging. और water logging के कारण हमारा प्रोडक्टिविटी ऑफ क्रॉप क्या होता है, कम हो जाता है। प्रोडक्टिविटी ऑफ क्रॉप क्या होता है, कम <coughs> हो जाता है। ठीक है, तो इसके बारे में लिख लें, इसके बारे में लिख लें। तो इसमें लिखेंगे it is a phenomena, it is a phenomena in which the productivity or yielding of crops decreases Decreases due to rise in water table, due to rise in water table up to ground level, up to ground level, up to ground level, ठीक है। और अगर up to ground level it causes, या ऐसा लिखिएगा up to ground level. Next, and it is known comma and it is known as water logging, water logging where all the free spaces in the root zone is filled with water, is filled with water, ठीक है। This is known as water logging. इसको हम क्या बोलते हैं? Water logging बोला जाता है, ठीक है। <coughs> ठीक है। Due to water logging the aeration zone in the soil is क्या बोलेंगे इसको, the due to water logging is aeration zone is decreased, ऐसा लिख लीजिएगा, is decreased and root zone is flooded with water. Root zone, देखो ये पूरा रूट जोन था, रूट जोन में क्या आ गया है? पानी आ गया है। Root zone is flooded with water and aeration zone is decrease, मतलब एयर का जो जोन है <coughs> वो क्या हो गया है, वो क्या हो जाएगा, वो डिक्रीज हो गया है या रिड्यूस हो गया है, ठीक है। तो ध्यान रखना इसके कारण क्या हो रहा है, सॉइल बिकम्स, यहां पर क्या होता है, soil becomes ill aerated. Ill aerated मतलब यहां पर हवा की कमी हो रही है, और हवा की कमी होने के कारण भी प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी। क्यों कमी कम हो जाएगी? ये चीज आपने पढ़ा हुआ है किसमें, एनवायरनमेंट में। क्या नाइट्रोजन साइकिल वगैरह पढ़ी हुई थी? तो आपने जो पढ़ा हुआ था यहाँ पर, क्या जब आपने सॉइल वाटर रिलेशनशिप पढ़ा हुआ था तो यहाँ पर बीच में क्या था, इंटरमीडिएट जोन था, इंटरमीडिएट जोन, था या नहीं? और उसके ऊपर क्या था? सॉइल का मॉइस्चर जोन, सॉइल का मॉइस्चर जोन, इसका कुछ पड़ा हुआ था, जहां सॉइल मॉइस्चर रिलेशन से पड़ा हुआ था <coughs> सॉरी, वहां पर कुछ ऐसा कुछ पड़ा हुआ था या नहीं? तो ये कंडीशंस वहां पर हो जाती हैं, जिसके कारण क्या होता है सॉइल के। अब इल एरिएटेड होने का मतलब क्या है? एल एरिएटेड होने का मतलब क्या है? इल एरिएटेड होने का मतलब है कि यहां पर एयर का भी कुछ कंपोनेंट होता है, वो एयर का कंपोनेंट सॉइल की फर्टिलिटी को प्रॉपर रखता है। कैसे? आपने पढ़ा होगा, नाइट्रोजन साइकिल पढ़ी होगी। नाइट्रोजन साइकिल में कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो कि नाइट्रोजन को खंडित कर रहे होते हैं और सॉइल के साथ मिक्स कर रहे होते हैं, पढ़ा है या नहीं? तो वहां पर नाइट्रोजन साइकिल को स्टॉप कर देगा। तो जो बैक्टीरिया फर्टिलिटी बढ़ा रहे हैं, जो बैक्टीरिया सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ा रहे हैं, उन बैक्टीरिया के लिए एयर का होना जरूरी है। और अगर एयर नहीं होगी तो वो बैक्टीरिया नहीं होंगे, तो सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाएगी, और सॉइल की फर्टिलिटी कम हुई तो हमारी क्रॉप की प्रोडक्टिविटी या क्रॉप की यील्डिंग भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसलिए हमने बोला हुआ है water logging में क्या होता है, इल इरिएटेड जोन हो जाता है, जो कि हमारा अफेक्ट कर रहा होता है। ठीक है, तो <coughs> एक तो ये होता है कि डेफिनेशन पूछ लेता है, ठीक है। दूसरा क्या पूछता है, कॉजेज ऑफ water logging. ठीक है, तो दूसरा पूछता है हमारा causes of water logging. Water logging के कॉजेस क्या क्या हो सकते हैं? पानी को अगर हम बात करें तो पानी के कॉजेस क्या क्या होते हैं, कॉजेस ऑफ water logging. ठीक है, सबसे पहला कारण कि साइड से कोई कैनाल जा रही है और कैनाल में क्या हो रहा है, सीपेज। तो seepage from canal, seepage from canal, canal से अगर कोई सीपेज हो रहा है और उसके लिए अगर हम बात करते हैं तो वहां पर, यहां पर क्या हो जाता है हमारा है। और कैनाल अगर इस तरीके से ऊपर वाले लेवल पे बह रही हो तो तब तो डेफिनेटली ये पानी नीचे आना है, ग्रेविटी के कारण कितने आता है नीचे। तो अगर हम बात कर रहे हैं if canal is at high level, अगर हाई लेवल पर है तो पानी नीचे आएगा और उस कंडीशन में सीपेज हो रहा है तो वो ये कंडीशन किसकी बना देगा, water logging की कंडीशन बना देगा। क्योंकि यहाँ पानी हमेशा लो ग्रेविटी की साइड आता है, मतलब लोअर लेवल की साइड आता है, लोअर एलिवेशन की साइड आता है, तो नीचे साइड पे पानी आकर के आएगा और इस एरिया में भर जाएगा। ठीक है, दूसरा इंटेंसिव इरिगेशन। इंटेंसिव इरिगेशन, मान लीजिए आपको पानी की जरूरत है हर एक घंटे में, लेकिन कोई आपको हर आधा घंटे में पानी पिलाता जाए तो क्या होगा, तो आपका जो प्रॉपर ऑर्गन फंक्शंस हैं वो कहीं ना कहीं डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगे। <coughs> ठीक है, तो उसी तरीके से इसको रिक्वायरमेंट है कि इसको हर 15 दिन में पानी दिया जाए, लेकिन आपके पास पानी की अधिकता है, आप हर 10 दिन में दे दे रहे हो, और हर 10 दिन में देने के कारण क्या होगा, धीरे धीरे वाटर लेवल ऊपर आता जाएगा, और वाटर लेवल ऊपर आता जाएगा तो पानी क्या हो जाएगा, इल इरिगेटेड हो जाएगा। ठीक है, तो हम बात करें इंटेंसिव इरिगेशन, या हम लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं ओवर इरिगेशन और ओवर इरिगेशन, इंटेंसिव इरिगेशन और ओवर इरिगेशन। ओवर इरिगेशन भी इसका एक कारण हो सकता है, ठीक है। तीसरा क्या है, मान लो सपोज कि कैनाल से सीपेज हो रहा है और इस साइड पे इसका जो स्लोप है वो कुछ इस तरीके से आ रहा है, इस लैंड का जो स्लोप है वो कुछ इस तरीके से आ गया, तो क्या हुआ, कैनाल से इरिगेशन सीपेज हुआ और पानी को ड्रेनेज होने के लिए काफी ज्यादा स्पेस मिल गया या नहीं, तो पानी आसानी से ड्रेनेज हो गया। तो ड्रेनेज हो गया तो नीचे साइड पानी कम जाएगा या नहीं। तो बताओ ये ड्रेनेज सिस्टम अगर प्रॉपर हुआ फील्ड पे तो क्या water logging के चांसेस को कम कर रहा है या नहीं? Water logging के चांसेस को क्या कर रहा है, कम कर रहा है। तो हम बात करेंगे improper drainage system, improper drainage system at agricultural field, agricultural field, agricultural field पर अगर इम्प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम है तो वो भी हमारा एक कारण हो सकता है कि हमारा इस तरीके से बात है, ठीक है। बट अगर मान लो ये इम्प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम है और मान लो अगर इम्प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम है तुमने आर्टिफिशियली ड्रेनेज भी प्रोवाइड कर दिया, लेकिन आपकी टोपोग्राफी जो है वो फ्लैट टेरेन की है, किसकी है, फ्लैट, बिल्कुल इस तरीके से है, पानी वहां पर भरना ही भरना है। तो अगर हम बात करें इर्रेगुलर टोपोग्राफी, इर्रेगुलर टोपोग्राफी, अगर टोपोग्राफी की बात करते हैं तो इर्रेगुलर टोपोग्राफी है और फ्लैट टेरेन है, तो उस कंडीशन में पानी भरने के चांसेस बढ़ जाते हैं, और पानी भरने के चांसेस बढ़े तो वहां पर फिर से हम बात करेंगे कि ये कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट पांचवा, इंटेंसिव रेन, इंटेंसिव और एक्सेसिव रेनफॉल। अगर इंटेंसिव या एक्सेसिव रेनफॉल होता है तो हमने देखा है पानी जमीन पे भर जाता है, और अगर <coughs> पानी जमीन पे भर गया, और अगर पानी जमीन पे भर गया तो फिर से मुझे बताइएगा कि फिर से water logging होने के चांसेस बढ़ गए या नहीं। तो ये बिल्कुल जनरल तरीके हैं कि जनरल तरीके से हम बात कर रहे हैं कि क्या क्या हमारे कंडीशंस हो सकती हैं जिनको हमने यहाँ पर मेंशन किया है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं कि कॉजेस की हमने बात की है तो कॉजेस के साथ इनके रेमेडियल या कंट्रोल मेजर की और बात कर लें हम, तो इसी के साथ साथ कंट्रोल मेजर की और बात कर लेते हैं कि कंट्रोल मेजर क्या होंगे, ठीक है। तो दूसरा हेडिंग हम यहाँ पर बना के लिख लेते हैं कंट्रोल मेजर। अब एक एक करके कंट्रोल मेजर, कंट्रोल मेजर क्या क्या होंगे from control measure of water logging. पहला यहां पे बोल रहे हैं सीपेज फ्रॉम कैनाल। अगर सीपेज फ्रॉम कैनाल हो रहा है तो कैनाल से सीपेज को कंट्रोल करना, ठीक है। तो हम बात करेंगे controlling seepage, controlling seepage by lining of canal, by Lining of canal, canal की लाइनिंग कर दीजिए, लाइनिंग कर देंगे तो सीपेज को क्या हो जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा। Intensive and over irrigation, intensive and over irrigation की बात करेंगे तो हम बात कर रहे हैं इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन को। तो आपको अगर 15 दिन में चाहिए था, आप 10 दिन में कर रहे थे, water logging हो रहा था, तो आप क्या किए, 15 दिन की जगह 14 दिन में कर लीजिए, 10 दिन मत कीजिएगा, तो कुछ तो water logging से राहत मिलेगी या नहीं। तो हम बात कर रहे हैं reducing intensity of irrigation, intensity of irrigation, intensity of irrigation को रिड्यूस करना, ठीक है। नेक्स्ट इसी में एक और चीज आती है, क्या, अगर मान लीजिए इम्प्रॉपर, अगर हम, हाँ तीसरा लिख देते हैं प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम। अगर इम्प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम है, ड्रेनेज सिस्टम को प्रॉपर कर दिए तो हम क्या करेंगे, by providing proper drainage, proper drainage system, proper drainage system को भी हमने क्या कर दिया है, प्रोवाइड कर दिया है। चौथा मुझे बताइए क्या हुआ, इर्रेगुलर और फ्लैट टोपोग्राफी है। अब देखो इर्रेगुलर और फ्लैट टोपोग्राफी है, क्या इसका कुछ रेमेडियल मेजर हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। आपने जब फर्स्ट चैप्टर पढ़ा हुआ था वहां पर डिफरेंट तरीके से इरिगेशन पढ़ा हुआ था <coughs> सॉरी आपने क्या हुआ था, सरफेस इरिगेशंस पढ़े हुए थे, सब सरफेस इरिगेशंस पढ़े हुए थे और डिफरेंट तरीके की टेक्निक्स पढ़ी हुई थी इरिगेशंस की, पढ़ी हुई थी या नहीं, पढ़ी हुई थी या नहीं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो ये सारी कंडीशंस भी हम बात करें कि प्रॉपर और सफिशिएंट तरीके से हम इरिगेशन सिस्टम को अप्लाई करें, तो by adopting scientific techniques of irrigation, whether subsurface और surface irrigation as per suitability. अगर जहां पर सरफेस इरिगेशन सुटेबल नहीं है वहां सब सरफेस इरिगेशन प्रोवाइड कीजिएगा, तो जितना रिक्वायरमेंट होगा उतना ही पानी हम वहां पर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये कंडीशंस हमारी यहां पर हो जाती हैं। तो हम बात कर रहे हैं, या लिफ्ट इरिगेशन इंट्रोड्यूस कर लो, ठीक है। अगर पानी ग्राउंड में बहुत ज़्यादा है तो उस पानी को बाहर निकाल कर इरिगेशन करो, आप कैनाल से इरिगेशन क्यों कर रहे हैं? तो जैसे जैसे आप लिफ्ट इरिगेशन को इंट्रोड्यूस करेंगे तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं, और Introduce lift irrigation. Lift irrigation, अगर हम बात कर रहे हैं कुछ समय के लिए कैनाल से हमने सिंचाई की और हमें लगा कि पानी नीचे चला गया है, ग्राउंड वाटर टेबल को ऊपर ला रहा है, तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, introducing a lift irrigation. Lift irrigation को हम उस तरीके से इंट्रोड्यूस कर देंगे तो वो भी हमारा हो जाएगा। तो आप लिफ्ट इरिगेशन को इसके साथ भी रिलेट कर सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा रेनफॉल हुआ तो ग्राउंड वाटर टेबल बढ़ जाएगा, यानी बहुत ज़्यादा रेनफॉल हुआ, ग्राउंड वाटर टेबल बढ़ा, और ग्राउंड वाटर टेबल बढ़ा मतलब पानी का लेवल बढ़ा, और उसमें से फिर पानी निकालो और फिर से इरिगेट करो। तो इस कंडीशंस को भी हम अडॉप्ट यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, next fifth number, by adopting crop rotation, by adopting crop rotation. अब ये क्या है भैया, तो देखिएगा, अगर मान लीजिए पहली बार में आपने कोई ऐसी क्रॉप लगाई जिसमें पानी की रिक्वायरमेंट कम थी, तो अगली बार कोई ऐसी क्रॉप लगाइएगा जो पानी की रिक्वायरमेंट को ज़्यादा कर दे, पानी की रिक्वायरमेंट को ज़्यादा कर दे। तो इस तरीके से हम अडॉप्टिंग क्रॉप रोटेशंस भी एक तरीका। By ploughing the field regularly, ploughing करना जिससे सॉइल की क्वालिटी इंप्रूव हो, वाइट्स वगैरह जो हो वो खुल जाए या प्रॉपर तरीके से हो, तो हम बाय सॉइल की क्वालिटी को इंप्रूव करके, सॉइल का पैरामीटर को इंप्रूव करके भी हम इसके कंट्रोल में जाए। तो जो हमने कॉजेज लिखे, क्या कॉजेज से ही हमने कंट्रोल मेजर को डिफाइन कर लिया या नहीं? जो हमने कॉजेज लिखे हैं, कॉजेज से ही हमने water logging के कंट्रोल मेजर को डिफाइन कर लिया है या नहीं? ठीक है, तो हमने कॉजेज से क्या किया है, कंट्रोल मेजर को डिफाइन कर लिया है। तो इतनी चीजें हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है। तो एक कोई चीज पढ़ लेना, उसके अगेंस्ट में आप जाओगे <coughs> चीजें हैं। देखो ये रटने वाली चीजें नहीं है, ये वन टाइम में पढ़ना है और इनको समझना है, तो आप चीजें समझ लोगे, ठीक है, क्लियर है ये। चलो, तो हमने लिखा है कॉजेज और हमने लिखा है कंट्रोल मेजर। नेक्स्ट हम बात करते हैं affect of water logging. Water logging के अफेक्ट क्या है, किस कारण से हमारी यील्डिंग कम हो रही है, तो वो सारी बातें हमें यहां पर करनी है। तो नेक्स्ट जो हेडिंग है वो है affect of from water logging. Effects या अफेक्ट्स, इफेक्ट लिखिएगा, इफेक्ट ज्यादा better. Effects of water logging, water logging के इफेक्ट्स क्या क्या है, ठीक है, सिंगल सिंगल पॉइंट बता रहा हूं। अगर हम बात करते हैं it affects soil temperature, soil temperature which in turn affect the biological activity Activity of bacterias in soil. Soil में जो बायोलॉजिकल एक्टिविटीज है बैक्टीरियाज की, तो हम बात कर रहे हैं, मोस्टली हम बात कर रहे हैं किसकी, नाइट्रोजन बैक्टीरिया की, नाइट्रोजन बैक्टीरिया की। तो नाइट्रोजन बैक्टीरिया की अगर हम बात करते हैं, उनकी अफेक्टिविटी, बायोलॉजिकल जो भी एक्टिविटी है जो उनको ह्यूमस बनाने का मतलब खाद बनाने का काम कर रहे हैं या किसी भी तरीके से सॉइल को नाइट्रोजन रिच बनाने का काम कर रहे हैं, उस कंडीशंस को वो अफेक्ट कर देती है। किसके कारण? Soil temperature. क्योंकि जितनी भी बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं वो कहीं ना कहीं टेम्परेचर डिपेंडेंट होती हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट पर क्या होती हैं, <coughs> टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है, तो वो उस चीज़ को अफेक्ट कर दे रहा होता है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें water logging also affect the salt level or salt concentration into the soil. जो water logging है वो सॉइल कंसंट्रेशन को भी क्या करता है, अफेक्ट करता है। और सॉइल कंसंट्रेशन में अगर हम बात करें, सॉल्ट कंसंट्रेशन अलग हो जाते हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं सॉइल कंसंट्रेशन, तो आपने पढ़ा हुआ था सोडियम, सोडिक सॉइल पढ़ी हुई थी या नहीं, पहले सोडिक सॉइल पढ़ी हुई थी, तो या तो सॉइल एल्कलाइन नेचर की हो जाएगी या सेलाइन नेचर की हो जाएगी। और एल्कलाइन या सेलाइन नेचर की हुई तो दोनों ही कंडीशन में सॉइल की प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं it increases soil salt concentration due to which soil become saline or alkaline, hence affect productivity. और अगर सॉइल सेलाइन नेचर की हो गई या एल्कलाइन नेचर की हो गई, ठीक है, सैलाइन या एल्कलाइन नेचर की हो गई है, ठीक है, तो उस कंडीशन में सॉइल का पीएच भी डिपेंड हो जाएगा या नहीं। तो हमने बात किया होता जो इरिगेशन वाटर था वो 11 pH तक का हम डाल सकते थे, लेकिन अगर हम डायरेक्टली ऐसा कोई वाटर डाल रहे हैं तो सॉइल का पीएच भी अफेक्ट होगा। तो अगर हम बात करते हैं pH of soil, तो अगर हम पीएच ऑफ सॉइल नोट डाल के पॉइंट लिखिएगा, पीएच ऑफ जो सॉइल होती है वो किस किस रेंज में किस तरीके का बिहेवियर अडॉप्ट करती है। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं पीएच ऑफ सॉइल 7 to 8 है तो वो गुड रिजल्ट, गुड यील्डिंग देती है, गुड यील्डिंग देती है, ठीक है। और अगर ये 8 to 9 है तो हम बात करते हैं यील्डिंग डिक्रीज हो रही है, यील्डिंग डिक्रीज हो रही है, ठीक है। और अगर ये ग्रेटर देन 11 हो जाता है, ठीक है, ग्रेटर देन सॉरी 11 हो जाता है, तो soil is considered to be बंजर, unfertile, to be unfertile, unfertile यानी बंजर उसको कहा जाता है, ठीक है। इनफर्टाइल, सॉरी अनफर्टाइल, अरे इंग्लिश ऐसी होती है, इनफर्टाइल लिखो वो ज्यादा बेटर होता है, ठीक है। Soil is considered to be infertile. <coughs> तो अगर वहां पर देखो हमने वाटर की पीएच की बात की थी, वाटर की पीएच 11 से ज्यादा होना चाहिए थी, यहां पर हम क्या होते हैं सॉइल की पीएच, सॉइल की पीएच भी अगर 11 से ज्यादा होगी तो सॉइल को कैसा कंसीडर किया जाएगा, इनफर्टाइल कंसीडर किया जाएगा। और ये सब किसके कारण हो रहा है, water logging. देखो water logging क्या करेगा, <clears throat> water logging क्या करेगा, जितने भी सॉइल में सॉल्ट हैं उनके साथ पहले घुल मिल जाता है, घुल मिल गया, और उनके साथ घुल मिल गया तो उसने क्या किया, सॉल्ट को यहां पर जमा कर दिया, ये वॉइड्स के ऊपर जमा कर दिया। अब सॉल्ट्स को वॉइड्स के ऊपर जमा कर दिया, पानी तो एवापोरेट हो जाएगा कभी ना कभी, ये पानी एवापोरेट हो जाएगा, लेकिन वॉइड्स के ऊपर, अब वॉइड्स ब्लॉक हो गए, और वॉइड्स ब्लॉक हो गए तो पानी क्या करेगा, प्रॉपरली नीचे नहीं जा पाएगा, या रूट जोन में जितना पानी है वो प्रॉपरली ऊपर एवापोरेट नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से वो सॉल्ट कंसंट्रेशन को बढ़ाता है, ठीक है। Next third point, water logging also causes to increase in insects and mosquitoes, ठीक है, मॉस्किटो एंड इनके which causes public health issues, which causes public health issues, जो किसको कॉज करते हैं, पब्लिक हेल्थ इश्यूज को कॉजेस करते हैं। तो water logging के कारण क्या होता है, एक ऐसा टेम्परेचर मिलता है जिसके कारण मॉस्किटो और इंसेक्ट्स की ब्रीडिंग होती रहती है। और जब मॉस्किटो की ब्रीडिंग होगी तो हमें पता है वहां पर हमें कुछ ना कुछ ऐसे पैरामीटर मिलेंगे, मॉस्किटो की ब्रीडिंग होने के कारण कुछ ऐसे पैरामीटर मिलेंगे जो डेंगू, टाइफाइड, मलेरिया इन सब चीज़ों को बढ़ाएंगे। तो उससे क्या होता है, पब्लिक हेल्थ इश्यूज होते हैं। तो this was all about water logging, कि water logging के हम <clears throat> किस तरीके से करते हैं, किस तरीके से हम समझते हैं। तो ये water logging के बारे में सारी चीज़ें हमने कवर अप कर ली है, ठीक है। लास्ट टॉपिक इसका, reclamation of saline and alkaline soil. Reclamation Of saline and alkaline soil, saline soil and alkaline soil. तो देखिएगा जो पीछे एक दो दिन का गैप हुआ है उसको मैं थोड़ा सा कवर अप करने की कोशिश में हूं कि थोड़े से लेक्चर अभी <coughs> ज़्यादा ज़्यादा इसलिए मिल जाएंगे आपको, एक दो लेक्चर और मिलेगा जो ज़्यादा ज़्यादा टाइम ड्यूरेशन का होगा, फिर हम छोटे छोटे लेक्चर वही एक घंटे सवा घंटे के लेक्चर कंप्लीट करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक है रिक्लेमेशन ऑफ एल्कलाइन और सेलाइन सॉइल, ठीक है। एल्कलाइन अलग होता है और सेलाइन अलग होता है, ठीक है। तो एल्कलाइन सॉइल एल्कली की बात करते हैं, सेलाइन सॉइल में हम बात करते हैं अलग तरीके सॉइल। तो सेलाइन सॉइल का अभी मैं यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ, सेलाइन सॉइल का तो आपको पता ही है क्या प्रोसेस होता है। एल्कलाइन एंड सेलाइन सॉइल दोनों के लिए लीचिंग भी यूज कर सकते हैं और अलग तरीके से भी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारा वर्ड है रिक्लेमेशन, इसका मतलब समझना है। रिक्लेमेशन का मतलब होता है पुनर्जीवन करना, ठीक है, रेजुविनेट करना, तो पुनर्जीवित करना। तो हम बात कर रहे हैं it is a process through which infertile soil is converted into fertile soil. अगर हम बात करते हैं तो इनफर्टाइल सॉइल को किसमें कन्वर्ट करने की बात कर रहे हैं, फर्टाइल सॉइल में, और उसी प्रोसेस को क्या बोला जाता है, रिक्लेमेशन बोला जाता है, ठीक है। <coughs> रिक्लेम। तो जनरली यहां पर जो हम रिक्लेमेशन की बात करेंगे वो एल्कलाइन सॉइल की बात करेंगे। किसकी? एल्कलाइन सॉइल की। सेलाइन सॉइल की अभी हम बात नहीं कर रहे हैं, सेलाइन सॉइल की बात मैं फिर बाद में करूंगा, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं किसको, हम बात कर रहे हैं एल्कलाइन सॉइल को, ठीक है। तो ध्यान रखना, एल्कलाइन सॉइल को कई बार उसर सॉइल या बंजर सॉइल बोला जाता है, उसर सॉइल या बंजर सॉइल। तो अभी मैं लिखवा दूंगा। तो एल्कलाइन सॉइल, तो हम बात करेंगे alkaline soil is reclaimed through leaching process, leaching process. तो देखिएगा लीचिंग प्रोसेस से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि लीचिंग प्रोसेस होता क्या है, उसको हम बात कर रहे हैं कि लीचिंग प्रोसेस होता क्या है। समझने की बात है। तुम देखो, एक तुम्हारा ग्लास है या तुम समझ लो एक तुम्हारा फील्ड है, उस फील्ड में ऊपर साल्ट फैला पड़ा हुआ है, सॉल्ट फैला पड़ा है। अब इस फील्ड को पूरा पानी से भर दो, भर दिया तो वो सॉल्ट जो होगा वो पानी के साथ घुल जाएगा, क्योंकि नमक को अगर तुम देखो तो पानी के साथ वो घुल जाता है, तो वो सॉल्ट जो होगा वो पानी के साथ घुल जाएगा। और उस पानी को फिर हमने क्या कर दिया, ड्रेन कर दिया। तो कुछ सॉल्ट उस पानी के साथ निकल गया, कुछ क्या, बहुत कुछ सॉल्ट उस पानी के साथ थोड़ी देर के लिए पानी को फ्लडिंग करा, भर के रखा और वो साल्ट उसमें घुल गया और फिर वो साल्ट पानी के साथ ड्रेन आउट हो गया। और जो बचा हुआ सॉल्ट है वो हमने स्क्रैप करके जो ऊपर वाली सरफेस है, जो सॉइल के ऊपर की सरफेस है उस पर आ जाता है, तो उसको स्क्रैप करके निकाल लेते हैं। स्क्रैप करके क्या करते हैं, निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से सॉइल में जितना भी एल्कलाइन नेचर का सॉइल होगा, जितना भी अगर हम बात करते हैं तो हम बात करें जितनी भी एल्कली रिमूव होना है, सॉल्टेशन अगर हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं वहां पर उसको हम निकाल लेते हैं। तो अभी इस पॉइंट को अलग करता हूं मैं, समझाने के लिए लिखा हुआ था। अभी हम केवल पढ़ने वाले हैं लीचिंग प्रोसेस के बारे में। इसके बारे में पढ़ने वाले हैं, लीचिंग प्रोसेस के बारे में, ठीक है। तो हम लिखेंगे it is a process of removal of alkaline soil, ठीक है। It is a process of removal of alkaline salt dissolved in the soil by flooding the land, adequate amount of water, adequate amount of water. अगर हम देखो, it is a process of removal of alkaline soil dissolved in soil, ठीक है। एल्कलाइन सॉइल्स को रिमूव करना है जो किसमें डिसॉल्व है, dissolve in soil by flooding the land with adequate amount of water. हमने क्या किया है, the land with adequate amount of water, जो लैंड है उसको एडेक्वेट अमाउंट ऑफ वाटर के साथ क्या किया है, फ्लडिंग किया है। Hence these salts are mixed with flooded water and drained from the field, and drained from the field. It is a process of removal of alkaline salt dissolved in the soil by flooding the land with adequate amount of water. Hence, these salts are mixed with flooded water and drained from the field. Mixed with flooded water and drained with field. तो लीचिंग प्रोसेस समझ में आई? लीचिंग प्रोसेस की हमने बात की है। हमने क्या किया है इसमें, हमने क्या किया है, ये जो लैंड था उसको पानी से फ्लडेड किया, कुछ समय तक रखा, जो सॉल्ट थे उसके साथ घुल गए और उसके बाद उसको क्या कर दिया, ड्रेन्ड कर दिया है। तो वो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि ये प्रोसेस क्या कही जाती है, लीचिंग प्रोसेस कही जाती है, ठीक है।
एक मिनट, ठीक है। अब ये होता क्यों है, ये बात समझना है, ये होता क्यों है, ठीक है। तो हम बात करते हैं the salts get deposited on soil and choked the voids, comma, with increasing time more salts are deposited and make the soil unhealthy, so leaching is required, leaching is required, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, लीचिंग रिक्वायर्ड करते हैं, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं in leaching process following salts are removed, following salts are removed. कौन कौन से सॉल्ट हैं जो हम जनरली रिमूव करने की बात करते हैं जो कि हार्मफुल होते हैं, ठीक है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं, या ऐसे लिखिए फॉलोइंग सॉल्ट्स, ऐसा लिखिएगा, थोड़ा दूसरे तरीके से लिखते हैं, ठीक है। फॉलोइंग सॉल्ट्स ऑल रिस्पॉन्सिबल, क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे सर उसके अलावा कोई और सॉल्ट नहीं हटेंगे, सॉल्ट तो बहुत सारे हटेंगे, लेकिन हम बात करते हैं कि एल्कलाइनिटी के लिए हम कर रहे हैं लीचिंग प्रोसेस, और उसके लिए कौन कौन से सॉल्ट रिस्पॉन्सिबल है सैलाइनिटी के लिए, वो हम बात करें। Following salts are responsible for salinity in soil, salinity के लिए फॉलोइंग सॉल्ट रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। कौन से? सोडियम के, एक तो क्लोरीन, ठीक है, एक क्लोरीन और एक सल्फेट और एक कार्बोनेट। तो देखिएगा क्लोरीन और सल्फेट को कंबाइंडली बोला जाता है व्हाइट एल्कली। क्या बोला जाता है? White alkali. और कार्बोनेट को बोला जाता है ब्लैक एल्कली।
Black alkali. और अगर ब्लैक एल्कली प्रेजेंट है तो ये मोस्ट हार्मफुल एल्कली होती है, जो कि हमारे सॉइल के लिए मोस्ट हार्मफुल रिएजेंट होता है। तो कभी आप पूछ सकता है कि सैलाइनिटी के लिए मोस्ट हार्मफुल सॉल्ट कौन सा है, तो ध्यान रखना सोडियम का कार्बोनेट। और लीस्ट हार्मफुल की बात करें, सबसे कम हार्मफुल की बात करें तो वो कौन सा होता है, वो होता है हमारा क्लोरीन। तो इन सभी को हम किसके द्वारा रिमूव करते हैं, हम इन सभी को अगर हम बात करते हैं तो यहां से हम एल्कली की बात करते हैं और यहां से सारी चीजें रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं सैलाइनिटी <coughs> तो कई सारे सॉल्ट्स हैं, जैसे हमने यहां पर सोडियम की बात की, सोडियम का होगा, कैल्शियम का होगा, पोटेशियम का होगा, मैग्नीशियम। तो sodium chloride, potassium chloride, magnesium chloride, calcium chloride, इस तरीके से हम बात करते हैं, काफी सारे एलिमेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन इनको तो लीचिंग प्रोसेस से बहुत आसानी से हटाया जा सकता है, लेकिन यहां पर इसको रिमूव करने के लिए हमें कुछ और तिकड़म भी लगाने होते हैं, क्योंकि ये सबसे ज्यादा हार्मफुल होता है, आसानी से रिमूव नहीं होता है, ठीक है। <coughs> Most harmful and difficult to remove, and difficult to remove, remove करने में डिफिकल्टी होती है। तो हम बात कर रहे हैं इसलिए hence to remove black alkali soil is treated with gypsum, with gypsum. Gypsum के साथ इसको क्या किया जाता है, ट्रीटेड किया जाता है। तो जो भी एल्कलिनिटी होती है कार्बोनेट की, उसको किसके साथ ट्रीट किया जाता है, जिप्सम के साथ ट्रीट किया जाता है बिफोर लीचिंग। अब आप बोल रहे होगे कि सर जिप्सम के साथ कैसे सॉइल को निकाल करके, तो जिप्सम को वाटर में मिला करके हम उसके साथ ट्रीट करते हैं। तो क्या होगा, सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, और किसके साथ, CaSO4, gypsum के साथ हमने कर लिया इसको, और जिप्सम के साथ किया तो रिएजेंट क्या करेगा, Na2SO4 बना देगा, जो कि किसमें कन्वर्ट हो गया, व्हाइट एल्कली में। और व्हाइट एल्कली में कन्वर्ट हुआ तो ये कितना हो जाएगा, CaCO3 निकल के आ जाएगा, जो कि एक प्रेसिपिटेट होता है, सॉल्ट होता है, जमा हुआ प्रेसिपिटेट होता है, और इसको हम अलग कर सकते हैं स्क्रैप करके या खरोच के हम अलग कर सकते हैं। तो <clears throat> ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि कार्बोनेट एल्कली को क्या बोलते हैं, ब्लैक एल्कली, जो कि सबसे ज्यादा हार्मफुल होता है और डिफिकल्ट टू रिमूव होता है। तो उसको रिमूव करने के लिए हम किसके साथ ट्रीट करते हैं, जिप्सम के साथ ट्रीट कर रहे होते हैं। तो एल्कलाइन सॉइल है, एल्कलिनिटी है, उसको हम जिप्सम के साथ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको सोच समझ के लिखिएगा, सोच समझ के लिखिएगा, ठीक है। तो अब कई बार पूछते हैं कि सर ये बताइए लीचिंग तो कर रहे हैं, तो लीचिंग में कितना वाटर रिक्वायरमेंट होता है, ठीक है। तो हम बात करते हैं quantity of water, next point, quantity of water, quantity of water which is required for leaching, which is required for leaching, comma known as leaching requirement, leaching requirement LR, and calculated as follows, as follows. किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है वो हमें यहाँ पर देखना है, कई बार फॉर्मूला पूछे गए हैं, तो <coughs> ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, बिल्कुल ध्यान रखिएगा किस तरीके से है, ठीक है। तो leaching requirement अब हमें निकालना है, कितना अमाउंट ऑफ वाटर लगेगा एक सॉइल के लिए, कितना अमाउंट ऑफ वाटर लगेगा वो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो leaching requirement is equal to होता है depth of water, depth of water which is drained, which is drained, जो कि ड्रेन्ड हुआ है पर यूनिट एरिया, एक एरिया से कितना डेप्थ ऑफ वाटर ड्रेन हुआ है, upon depth of water, depth of water applied per unit area. उसी सेम यूनिट एरिया पे हमने कितना डेप्थ अप्लाई किया है और कितना डेप्थ वहां से ड्रेन्ड हुआ है। तो अब तुम सोच रहे होगे कि sir leaching requirement is equal to कितना हो जाएगा, depth of water which is drained upon depth of water which is applied, या इरिगेटेड डेप्थ ऑफ वाटर, ठीक है, इरिगेटेड डेप्थ ऑफ वाटर, ये leaching requirement. अब तुम सोच रहे होगे सर ये कम क्यों होगा, ठीक है, क्योंकि देखो अगर हम बात करें जो हम डेप्थ अप्लाइड कर रहे हैं वो डेप्थ कुछ तो ड्रेन्ड होगी और कुछ प्लांट्स उसको अपने यूज में ले लेंगे, कुछ प्लांट अपने यूज में, मतलब कुछ कंजम्पटिव यूज में चली जाएगी। तो DI हमेशा DD से ज्यादा होगा। तो अगर हम DD की बात करें तो DD और DI क्या है, तो DD and DI are the drained depth of water, drained depth and irrigated depth of water, irrigated depth of water, Drained depth and irrigated depth of water. अब मुझे बताओ, क्या leaching requirement को तुम इस तरीके से लिख सकते हो? Leaching requirement is equal to DD को क्या लिखो, DI minus DU, DI minus CU upon DI। तो क्या तुम इसको 1 माइनस CU upon DI लिख सकते हो या नहीं? या leaching requirement को अगर परसेंटेज में कितना अमाउंट ऑफ वाटर डालना है तो 1 माइनस CU upon DI into 100 लिखा जा सकता है या नहीं? तो अगेन एक और फॉर्मूला निकल करके आ गया leaching requirement का, एक और फॉर्मूला निकल करके आ गया leaching requirement का। <coughs> दोनों फॉर्मूले पे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ध्यान रखना, depth of water which is drained per unit area upon depth of water applied per unit area, applied या इरिगेटेड भी हम इसको बोल सकते हैं। तो ये दो फॉर्मूले तो आपसे पूछे गए हैं। एक और फॉर्मूला पूछ लिया जाता है, वो फॉर्मूला क्या है, वो फॉर्मूला क्या है, ठीक है। तो देखो, जो भी हम डेप्थ अप्लाई करेंगे वो सॉल्ट की कंसंट्रेशन के सॉरी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं depth of water D is inversely proportional to salt concentration, inversely proportional to salt concentration C, salt concentration के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो अगर हम बात करें सॉल्ट कंसंट्रेशन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो क्या मैं leaching requirement is equal to DD upon DI is equal to CI upon CD लिख सकता हूं या नहीं? CI upon CD, जहां पर CI and CD क्या है, CI and CD क्या है, salt concentration of irrigated and drained water respectively. Salt concentration of irrigated and drained water and drained water, इन दोनों का क्या होता है, इनवर्सली। और ध्यान रखना, जब भी सॉल्ट कंसंट्रेशन की बात हुई थी, क्या तुमने सॉल्ट कंसंट्रेशन इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी से निकाली हुई थी या नहीं? सॉल्ट कंसंट्रेशन किससे निकाली थी? Electrical conductivity. तो जितने ज्यादा सॉल्ट होंगे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी उतने ज्यादा, मतलब करंट उतनी ज्यादा आसानी से पास हो सकता है या नहीं? अगर सॉल्ट ज्यादा है तो करंट आसानी से पास हो सकता है। तो हम बात कर रहे हैं जो सॉल्ट कंसंट्रेशन होती है वो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। किसके? इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो क्या leaching requirement is equal to DD upon DI is equal to CI upon CD is equal to electrical conductivity of irrigated water upon electrical conductivity of drained water, ये भी लिखा जा सकता है या नहीं? जहां पर हम बात कर रहे हैं ECI and ECD क्या है, electrical conductivity of irrigated Irrigated and drained water, drained water respectively. और यहां पर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ध्यान रखना मिलीमोज पर सेंटीमीटर में निकालते हैं। ये किसका है? इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का यूनिट होगा मिलीमोज। वहां क्या था? माइक्रोमोज पर सेंटीमीटर में निकालते थे। यहां पे किसमें? मिलीमोज पर सेंटीमीटर या मीटर मोज पर सेंटीमीटर, क्योंकि डेप्थ की बात करते हुए ले रहे हैं तो मिलीमोज पर सेंटीमीटर में इस तरीके से हमारा यहां पर निकाला जाता है। ठीक है, एक और टर्म होता है जो ड्रेन्ड वाटर की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है, वो ड्रेन्ड वाटर की electrical conductivity 2 times of saturated soil saturation extract के बराबर होती है। कितने? सैचुरेशन सॉइल एक्सट्रैक्ट के बराबर होती है। तो अगर हम बात करते हैं ECS जो है, ECS soil electrical conductivity of soil saturation extract, soil saturation extract. अब ये सॉइल सैचुरेशन एक्सट्रैक्ट क्या है वो समझ लो, ठीक है। सॉइल सैचुरेशन एक्सट्रैक्ट, मान लीजिए सॉइल सैचुरेशन एक्सट्रैक्ट क्या है कि जो सैचुरेटेड सॉइल है उसमें सॉल्ट का कंसंट्रेशन क्या है जिससे हम पानी को एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं कि सॉल्ट इन सैचुरेटेड सॉइल, ठीक है, सैचुरेटेड सॉइल में जो सॉल्ट का कंसंट्रेशन है वो हम बोलते हैं सैचुरेशन एक्सट्रैक्ट बोलते हैं। मान लो एक सपोज करो कि तुमने एक जगह पे पानी भर दिया, पूरा पानी, एक फील्ड में पानी भर दिया। अब फील्ड में पानी भर दिया मतलब सॉइल कैसा हो चुका है? सैचुरेटेड। और उस सैचुरेशन की कंडीशन में जो सॉइल के अंदर सॉल्ट का कंसंट्रेशन होगा उसी को हम बोलते हैं सॉइल सैचुरेशन एक्सट्रैक्ट। सॉरी, उसी को हम क्या बोलते हैं? Soil saturation extract. तो वो जो होता है सॉइल सैचुरेशन एक्सट्रैक्ट होता है वो 2 times of electrical conductivity of drained water होता है, 2 times of electrical conductivity of drained water. तो ये फॉर्मूला ज्यादा याद नहीं रखना है, Gate और ESE में पूछा गया है, हमारे AEJE exam में नहीं पूछा गया है। AEJE exam के हिसाब से आपकी इतनी चीजें और ये वाला फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये हमारी leaching requirement हो गई है कि leaching requirement कैसे कैलकुलेट करना है, किस तरीके से करना है, ये सारी बातें हमने यहाँ पर समझी हुई हैं। तो आज के लेक्चर को मैं यहीं पे वाइंड अप करता हूं। इसी के साथ आपका एक चैप्टर भी लगभग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, canal designing. Canal designing अगर हम चाहें तो सीपेज थ्योरी इसी चैप्टर में कंप्लीट कर सकते हैं या फिर हम अलग से भी कंप्लीट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर जो मेरा होगा वो हमारा सीपेज थ्योरी के बारे में ही होने वाला है, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ों को ध्यान रखिएगा। जो भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। सभी लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फेसबुक जो टेलीग्राम नहीं कर पा रहे हैं फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिएगा, वहां पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कब कौन सा लेक्चर्स अवेलेबल हो रहा है। ठीक है, तो जल्दी हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। सीपेज थ्योरी को स्टार्ट करेंगे और सीपेज थ्योरी काफ़ी अच्छा चैप्टर है जिसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपसे, तो वो ज़रूर अटेंड कीजिएगा। So thank you so much everyone. Video पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, और कमेंट सेक्शन में बताना कि ऑडियो वीडियो क्वालिटी, जो कि एक दो दिन पहले तुम लोगों ने किसी ने बताया हुआ था कि शायद थोड़ी डिग्रेड है, बोर्ड विजिबिलिटी क्या है, ये सारी चीज़ें मुझे बता देना। So thank you everyone, thank you so much.